घर्षण या friction में एक बहुत ही रोमांचक प्रश्न है कि रोलर को ढकेलने की बजाय खींचना आसान होता है, क्यों? Pulling a lawn roller is easier than to push it. मतलब ऐसा क्यों होता है कि रोलर को खींचना तो आसान होता है पर उसकी तुलना में ढकेलना थोड़ा मुश्किल होता है। तो ये दोनों बातों का अध्ययन हम करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं खींचते समय क्या होता है। तो ये हमारा ज़मीन पर एक रोलर रखा है और इस तरीके से ज़मीन पर ये रखा है और इस रोलर का भार ये डब्ल्यू है, ठीक है। तो ये रोलर रखा है और ये रोलर का भार कितना है, डब्ल्यू है। अब इस रोलर को हमें खींचना है तो नेचुरली खींचने के लिए आपको यहाँ आना पड़ेगा। तो यहाँ आके आप रोलर को खींचते हैं इस तरीके से, ये इसका हैंडल यहाँ होगा और आप इसको खींचेंगे। तो खींचने के लिए आप सपोज उस पर कितना बल लगाते हैं, एफ बल लगाते हैं। तो देखिए क्या होगा कि ऐसा हम मान रहे हैं कि रोलर का भार जो है वो डब्ल्यू है और इस रोलर को खींचने के लिए हमें कितना बल लगाना पड़ रहा है, एफ बल इस तरीके से लगाना पड़ रहा है। ये देखिए ये बल की क्रिया रेखा है और ये एफ बल हम इस रोलर को खींचने के लिए लगा रहे हैं। अब इस समय ये जो बल एफ हम लगा रहे हैं, इस बल एफ को दो लंबवत घटकों में आप वियोजित कर सकते हैं और वो दो लंबवत घटक हो जाएंगे। एक उसका जो क्षैतिज घटक होगा वो हो जाएगा जिसको आप एफ कॉस थीटा कहेंगे, और एक इसका ऊर्ध्वाधर घटक हो जाएगा जिसको हम कहेंगे एफ साइन थीटा। तो यहाँ बल एफ को दो लंबवत घटकों में वियोजित किया जा सकता है इस तरीके से। एक घटक जो है वो इस तरीके से ये ऊर्ध्वाधर घटक है जिसको आप एफ साइन थीटा कहेंगे, ये ऊपर की ओर लगेगा, और एक ये यहाँ इस तरीके से इस जगह देखिए आप, ये क्षैतिज घटक होगा और इसको आप कहेंगे एफ कॉस थीटा और ये क्षैतिज दिशा में लगेगा। तो एक आपका एफ साइन थीटा हुआ, एक आपका एफ कॉस थीटा हुआ और ये दो लंबवत घटक एफ के हो गए। तो क्षैतिज घटक एफ कॉस थीटा किधर लग रहा है, ये आगे की ओर लग रहा है, मतलब रोलर को आगे चलाने में मदद करता है। और एफ साइन थीटा एक्चुअली ये जो है ऊर्ध्वाधर घटक है और यहाँ चूंकि ये ऊपर की ओर है तो हमें बहुत स्पष्ट समझ में आ रहा है कि रोलर को हल्का बना रहा होगा। तो एफ साइन थीटा जो है ये किधर लग रहा है, ऊपर की ओर लग रहा है। एंगल में हमेशा ध्यान रखिए जहाँ कोण बन रहा है, ठीक है, वहाँ से जब आप दो लंबवत घटकों में वियोजित करें तो जहाँ कोण बनता है उधर कॉस वाला घटक लिख दीजिएगा आप, ये आपको समझने के लिए है। और जहाँ कोण नहीं बन रहा है ये वाला घटक आपका एफ साइन है, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं आप कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो अभिलंब प्रतिक्रिया है, देखिए भार डब्ल्यू नीचे की ओर है तो अभिलंब प्रतिक्रिया कितनी है, कैपिटल आर है, ये किधर है, इस तरीके से होगी अभिलंब प्रतिक्रिया कैपिटल आर। तो अगर अभिलंब प्रतिक्रिया कैपिटल आर है तो यहाँ अगर हम बलों का संयोजन देखें तो हम एक बात पाते हैं कि ये जो भार डब्ल्यू है, ये देखिए भार डब्ल्यू किससे बैलेंस हो रहा है, ये हो रहा है R plus F sine theta से इस समय, है ना। मतलब R plus F sine theta जो किसके बराबर है, डब्ल्यू के बराबर है, means W is equal to R plus F sine theta हो रहा है। तो यहाँ आप ये जरूर देखें कि डब्ल्यू की वैल्यू किसके बराबर हो रही थी, हो रही R plus F sine theta के बराबर हो रही है। तो यहाँ से आप आर का मान निकाल लीजिए तो ये हो जाएगा W minus F sine theta. तो ये आर की वैल्यू हो जाएगी जिसे हम अभिलंब प्रतिक्रिया कह रहे हैं। क्यों निकाली आपने वैल्यू? क्योंकि हमें गतिक घर्षण बल का मान निकालना है, एफ के का मान, और एफ के होता है म्यू के आर, है ना। तो आपको गतिक घर्षण बल निकालना तो आप निकाल लीजिए, F K is equal to होता है म्यू के आर, म्यू के जो है यहाँ पे गतिक घर्षण गुणांक है, तो F K is equal to mu K R हो गया, ये गतिक घर्षण बल का मान हो गया, और म्यू के और आर की वैल्यू हो गई W minus F sine theta. ये कौन सी स्थिति में हो गई, खींचते समय हो गई। अब हम निकालेंगे धकेलते समय एफ के का मान, और फिर दोनों मानों की तुलना करेंगे, तब हमें पता चलेगा कि किसमें घर्षण ज़्यादा हो रहा है। अब जिसमें घर्षण ज़्यादा होगा उसको उस स्थिति में रोलर को चलाना मुश्किल होगा। तो चलिए चेक करते हैं। अब हम ले रहे हैं धकेलते समय। तो धकेलते समय देखिए आप, तो ये आप इस तरीके से पीछे आएंगे और रोलर का यहाँ से आप हैंडल पकड़कर उसको इस तरीके से धकेलेंगे, तो ये बल आपका एफ हो गया। ठीक है, मैं एक एक करके धीरे धीरे बात बता रहा हूँ। तो धकेलते समय क्या हुआ कि ये जो है रोलर, देखिए वो पूरा का पूरा वैसा का वैसा नकल करते चलिएगा आप, जो आपने वहाँ लिखा था वैसे ही यहाँ लिखाना है, केवल खींचते समय के बजाय ढकेलने समय लिख दीजिएगा। तो देखिए ये बल आपने एफ लगाया और बल की क्रिया रेखा ये बल एफ, ठीक है। अब यहाँ अगर क्षैतिज के साथ एंगल थीटा बन रहा है तो ये वाला एंगल भी कितना हुआ थीटा, और ये क्षैतिज घटक हो गया एफ कॉस थीटा, ये ऊर्ध्वाधर घटक हो गया एफ साइन थीटा। आपको दिख रहा है क्षैतिज घटक एफ कॉस थीटा तो आगे की ओर ही लग रहा है, मतलब ये रोलर को आगे बढ़ाने में मदद करेगा, लेकिन जो एफ साइन थीटा है यहाँ नीचे की ओर लग रहा है, ये रोलर को भारी बना रहा है और यहीं से दिक्कत शुरू हो रही है। ठीक है, तो देखिए यहाँ भी बल एफ के कितने घटक हो गए, दो लंबवत घटक हो गए, एफ कॉस थीटा जो रोलर को आगे की ओर बढ़ाएगा और एक एफ साइन थीटा हो गया जो रोलर जो किधर लग रहा है, नीचे की ओर लग रहा है। ठीक है, ये बिल्कुल वैसे की वैसी लैंग्वेज लिखना है आपको जैसी आपने वहाँ लिखी। अब आप वही लिख देंगे कि यदि अभिलंब प्रतिक्रिया कितनी हो, यहाँ पे सपोज अभिलंब प्रतिक्रिया को आप कितनी मान लीजिए, आर डैश मान लीजिए, तो आर डैश का जो निर्धारण हो रहा है वह किससे हो रहा है, देखिए W plus F sine theta से। W plus F sine theta जो है वो बैलेंस कर रहे हैं किसको, आर डैश को, या यूं कहें R dash is equal to W plus F sine theta. तो जाहिर है यहाँ पर जो अब इस जो गतिक घर्षण बल एफ के लगेगा वो म्यू के आर डैश से कितना हो जाएगा, देखिए गतिक घर्षण बल एफ के डैश है ना, इस बार बदल गया थोड़ा सा घर्षण बल, तो गतिक घर्षण बल को आप एफ के डैश लिख दीजिएगा, वो हो गया म्यू के आर डैश। म्यू के क्या है, गतिक घर्षण गुणांक है, ठीक है, तो F K dash is equal to mu K और आर डैश के प्लेस पर हो गया W plus F sine theta ये वाला।
अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ ढकेलते समय आपका गतिक घर्षण बल आया है F K dash is equal to mu K in bracket W plus F sine theta. अब ध्यान दीजिए कि खींचते समय एफ के कितना आया था, मतलब जो गतिक घर्षण बल आया था वो आया था F K is equal to mu K W minus F sine theta. Naturally यहाँ भार में से एफ साइन थीटा घट रहा, जुड़ रहा है भार में, और यहाँ भार में से एफ साइन थीटा घट रहा है। तो डेफिनेटली जब यहाँ पर क्या हो रहा है, किस स्थिति में, यह समीकरण एक और दो से देखें तो किस स्थिति में गतिक घर्षण बल ज़्यादा है, ये एफ के डैश का मान देखिए, डेफिनेटली यहाँ W plus F sine theta लिखा है, W minus F sine theta लिखा है, मतलब एफ के डैश ज़्यादा है एफ के से, मतलब ढकेलते समय जो गतिक घर्षण बल है वो ज़्यादा है खींचते समय गतिक घर्षण बल की तुलना में। मतलब क्या हो रहा है कि ढकेलते समय जो है वो घर्षण क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, मतलब ढकेलते समय अगर घर्षण बल ज़्यादा हो रहा है मतलब ढकेलना क्या हो रहा है, मुश्किल हो रहा है, क्योंकि घर्षण तो गति विरोधी बल है, तो ढकेलना मुश्किल हो रहा है तो भी ढकेलने के बजाय क्या आसान है, ढकेलने की बजाय खींचना आसान है। धन्यवाद।